Hello everyone, <clears throat> welcome on YouTube channel biology village. आज डिस्कस करने का टॉपिक है गाइस, वो है ergot. Ergot को दो सेंस में हम बात कर सकते हैं, it is a fungal disease और it is a fungal name. और दूसरा इंपॉर्टेंट बात आता है मेडिसिनल that, जिसमें हम बात कर सकते हैं कि ergot is a source of different kinds of alkaloids, very significant for human physiology and treatment of different kinds of illness in human body and veterinaries also. तो सबसे पहले देखते हैं गाइस ergot क्या चीज़ होती है। ergot जो टर्म आता है वो एक फंगस के लिए आता है जिसे हम बोलते हैं Claviceps purpurea. Commonly ergot is known as holy fire या सेंट एंथोनी फायर्स। आगे इन टर्म्स का कंप्लीट डिस्क्रिप्शन आएगा। सबसे पहले हम इनकी कॉमन नेम देख सकते हैं, जैसे कि आपने बताया कि सेंट एंथोनी फायर्स या होली फायर्स भी कहते हैं। और क्लासिकल अगर बात करें तो जो ergot एज ए पॉइजनस, एक ड्रग्स, एक मेडिसिन के ग्रुप के लिए भी प्रेजेंट किया जाता है, जिसमें हम बोलते हैं कि ergot is a poisonous and causes neural stimulation of smooth muscle contraction. Smooth muscle contraction का मतलब गाइस होता है कि जहाँ पर हमारी बॉडी में स्मूथ मसल सेल्स हैं तो उसमें ये न्यूरोलॉजिकली कंट्रक्शन क्रिएट करने के लिए कैपेबिलिटी रखती है। मतलब ergot के जो पॉइजन का मतलब एक केमिकल, एक ड्रग्स, तो ergot से मिलने वाले जो अल्कलॉइड्स हैं या जो पॉइजनस होते हैं वो कैपेबल होते हैं to cause neural stimulation of smooth muscles contraction. दूसरा पॉइंट आता है कि ergot को डिफाइन करने का। ergot जब हम जो इसका जीनस है एल्गी फंजाई जो है गाइस, फंजाई, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ergot is a representation of group of fungi belong to genus Claviceps. मतलब Claviceps जीनस के अंतर्गत जो भी स्पीसीज आती हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं गाइस, उन्हें भी हम ergot बोल सकते हैं। और इस जीनस में सबसे इंपॉर्टेंट जो स्पीसीज होती है परप्यूरिया, तो इससे बनता है Claviceps purpurea जो है इस ग्रुप का सबसे सिग्निफिकेंट, सबसे महत्वपूर्ण मेंबर होता है। अब ये महत्वपूर्ण मेंबर, इसके बारे में थोड़ा सा और हम देखते हैं कि जो Claviceps purpurea होती है, it host on, host on का मतलब it parasitise on, तो इसका जो होस्ट होता है वो होता है guys rye. Rye is a cereal, is a grain, जैसे कि वीट, राइस, मक्का, ज्वार, बाजरा ऐसा होता है। इस तरीके rye is a grain crop जिसका बॉटनिकल नेम होता है गाइस सिकेल सीरियल। इस प्लांट पे ये जो पैथोजेंस है, जो फंगस है, वो डिजीज काज करता है। तो it host on rye and produces alkaloids and then they cause ergotism. देखिए Claviceps purpurea जिसे हम ergot बोलते हैं वो कहाँ पे होस्ट करता है, राई पे। और राई पे वो क्या काज करता है, कुछ सिक्रीट करता है, कुछ अल्कलॉइड सिक्रीट करता है। और वो अल्कलॉइड सिक्रीशन जो होता है, वो जो अल्कलॉइड्स हैं वो क्रिएट करते हैं एक पैथोजेनेसिस, एक बीमारी, एक डिजीज जिसे बोलते हैं गाइस ERGOTISM. कहाँ पे, ह्यूमंस में एंड अदर मैमल्स में, which consume grain contaminated with its fruiting bodies. ठीक है, देखिए अब ERGOTISM कहाँ पे क्रिएट हुआ, राई पे। और राई क्या है, एक जैसे कि वीट होता है, गेहूं होता है, उस तरीके से राई भी एक सीरियल होता है। इसे कुछ कंट्री में स्पेशली सब जगह पे खाया जाता है, वो नॉर्थ अमेरिका स्पेसिफिकली एक रीजन है जहाँ पे मतलब वहाँ पे ज़्यादा इसका यूज़ किया जाता है नॉर्थ अमेरिका में। तो वहाँ से बीमारी ये या जो डिजीज़ है ये आती ह्यूमन बींग में या दूसरे मैमल्स में, जो भी इन्फेक्टेड जो वीट और राई पे फीड करेगा वो इन्फेक्टेड हो जाएगा ERGOTISM, मतलब एक ERGOTISM नाम की बीमारी से, that cause by the ergot fungus. उस फंगस का क्या होता है कि वो अपनी फ्रूटिंग बॉडीज़ उस प्लांट पे जहाँ पे वो होस्ट कर रहा है, मतलब राई पे क्रिएट करता है। और फ्रूटिंग बॉडीज़ का मतलब होता है गाइस इसकी जो रिप्रोडक्शन की जो बॉडीज होती है, रिप्रोडक्टिव बॉडी, जिन्हें हम बोलते हैं गाइस एस्कोकार्प। एस्कोकार्प क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो फंगस है आपका Claviceps purpurea, ये एस्कोमाइसिटीज जो कैटेगरी है फंजाई की उसे बिलोंग करता है। सो इसकी जो फ्रूटिंग बॉडीज हैं उन्हें हम क्या बोलेंगे गाइस, एस्कोकार्प। अब एस्कोकार्प जो होती हैं क्लेविसेप्स में या पूरे जो सभी मेंबर जो है एस्कोमाइसिटीज, उनमें दो नाम दिए गए हैं। एक का नाम दिया गया क्लेस्टोथीसियम और दूसरे का नाम दिया गया एपोथीसियम। मतलब दो टाइप की फ्रूटिंग बॉडी होती है, मतलब ascocarp two types, cleistothecium and apothecium. तो क्लेस्टोथीसियम जो टर्म जाता है वो राउंडेड एंड कम्प्लीटली क्लोज्ड जो स्ट्रक्चर होती है एस्कोकार्प, उसे हम बोलते हैं क्लेस्टोथीसियम। और कप शेप्ड एंड ओपन जो एस्कोकार्प होती है उसे हम बोलते हैं एपोथीसियम। अब जो हमारा डिस्कशन है यहाँ पर मेडिसिनल पॉइंट ऑफ व्यू पे। मेडिसिनल पॉइंट ऑफ व्यू का डिस्कशन मतलब है कि जो ergot फंगस है वो कौन कौन से केमिकल सिक्रेट करता है जिन्हें हम अल्कलॉइड्स बोलते हैं, और वो अल्कलॉइड्स किस तरीके से ह्यूमन फिजियोलॉजी या ह्यूमन ट्रीटमेंट में इंपॉर्टेंट है। तो जो क्रॉप इन्फेस्टेशन होता है, जो इन्फेक्शन होता है, वो इन्वॉल्व करता है फंगल का parasitization of the plant seeds. जो प्लांट में सीड्स आते हैं उन सीड्स पे ये इन्फेक्शन काज करता है। कौन? Fungus Claviceps purpurea. कब काज करता है? Time of flowering giving rise to mass of tissues. और उस टाइम क्या होता है, जब फ्लावरिंग होती है उनमें तो वहाँ पे मास ऑफ टिश्यूज क्रिएट करते हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, स्क्लोरसियम या सिंगल स्क्लोरसिया, which contain, उस स्क्लोरसियम में जो उस बॉडी में जो कि एक टिश्यू ऑफ मास या मास ऑफ टिश्यूज, उसमें 1.2% टोटल वेट उसका टॉक्सिक अल्कलॉइड्स होते हैं। तो कहने का मतलब ये स्क्लोरसियम जो है वो सोर्स ऑफ अल्कलॉइड्स होता है, जिन्हें आज हम स्टडी करेंगे। अब ERGOTISM is primarily एक कंसर्न ऑफ एनिमल फीड्स, मतलब जब उस इन्फेक्टेड राई को या वीट के प्लांट को कोई एनिमल फीड करता है तो ये ERGOTISM उसकी बॉडी में जो बीमारी है, जो लक्षण दिखाई देंगे, जो करेक्टर्स दिखाई देंगे, उस कंडीशन को हम बोलते हैं ergotism. Particularly those intended for cattle, horse, sheep, pigs, chicken. इस तरीके के जो एनिमल्स हैं वो उसे फीड करते हैं उस अनाज को, राई को या वीट को, तो वो स्पेशली इन ERGOTISM नाम की बीमारी से इन्फेक्टेड हो जाते हैं।
अब fungal diseases of cereal grasses specially rye caused by the species of Ascomycetes fungus Claviceps. अब बॉटनिकल नेम क्या होता है, हम पूरा फिर से सिस्टमेटिकली हमने ऊपर बताया। जो ergot को बोलते हैं गाइस बॉटनी में Claviceps purpurea, जो फंगस का नाम है जिसे हम ergot बोलते हैं, जो ergot डिजीज काज करता है उसलिए हम उसे ergot बोलते हैं, और जो उससे केमिकल निकलते हैं उन्हें हम ergot अल्कलॉइड्स बोलते हैं, या इसी को हम बोलते हैं ergot फंगस। और इसे पहले क्या कहते थे, पहले इसे बोलते थे स्पर्मोडिया क्लेवस बोला जाता था। Claviceps purpurea को पहले क्या बोलते थे फॉर्मली, स्पर्मोडिया क्लेवस। और ये कौन सी ग्रुप की फंजाई है, एस्कोमाइसिटीज की। कहाँ पे मतलब ये होस्ट करती है, राई पे करती है। और कौन सी नेचर है, पैरासाइट है, तो पैरासाइट कहाँ पे है, राई पे। दूसरे सीरियल ग्रेन्स पे भी कर सकती है जैसे कि वीट, तो इसमें ये भी ध्यान रखना है कि वीट पे भी कर सकती है। और पहला जो प्राइमरी चॉइस है वो इसकी राइस पे, वो राई, ठीक है, जिसे क्या बोलते हैं गाइस बॉटनी में, सिकेल सीरियल। आप कॉमनली क्या बोलते हैं इसे, सैक फंजाई बोल सकते हो, कप फंजाई बोल सकते हैं। क्यों बोल सकते हैं, क्योंकि गाइस जो हमारे फंजाई का जो क्लासिफिकेशन है उसमें एस्कोमाइसिटीज के जो भी मेंबर्स हैं इंक्लूडिंग Claviceps purpurea, उन्हें हम कॉमनली क्या बोलते हैं, सैक फंजाई या कप फंजाई बोलते हैं। इसके अलावा थोड़ा सा और देखते हैं इस फंजाई ग्रुप के बारे में। जो एस्कोमाइसिटीज के दूसरे मेंबर्स हैं उसमें आपके बेकर या ब्यूर ईस्ट, डेड मैन फंजाई, ये भी आते हैं कॉमन नेम है दूसरे मेंबर्स के। इसके अलावा इस ग्रुप के और मेंबर्स होते हैं जिन्हें हम ट्रफल्स या मोरल नाम से कॉमनली ग्रुप ऑफ फंजाई हैं, मोरल्स एंड ट्रफल्स बोलते हैं। इसके अलावा जो Claviceps purpurea है, जैसे Claviceps purpurea तो आपकी काज करती है राई पे डिजीज गाइस, ठीक है। अब क्लेविसेप्स का दूसरा एक स्पीसीज होती है अफ्रीकाना, तो Claviceps अफ्रीकाना जो काज करती है वो सारगम, जिसे हम बोलते हैं गाइस बाजरा। और इसी तरीके से Claviceps फ्यूजिफॉर्मिस जो होती है वो काज करती है पीरल मिलेट्स। जैसे बहुत सारे इसमें पीरल मिलेट्स मतलब पूरा ग्रुप है, जैसे कि ग्रेन्स की हम बात करें, सीरियल की बात करें तो उसमें हमारा धान, गेहूँ, बाजरा, मक्का आ जाता है। इसी तरीके से पीरल मिलेट्स भी एक ग्रुप ऑफ प्लांट्स, एक ग्रुप ऑफ क्रॉप्स है जिसमें मोटा अनाज जैसे हम हिंदी बोल सकते हैं, जिसमें बकव्हीट वगैरह आता है, तो ये सब कहलाते हैं पिरल मिलेट्स हिंदी में। तो जो Claviceps फ्यूजिफॉर्मिस है वो आपके पिरल मिलेट्स पे पैरासाइट करती है। इस तरीके से Claviceps अफ्रीकाना जो है वो सॉर्गम पे पैरासाइट करती है। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हम देखते हैं इस टॉपिक के बारे में। It takes much attention because it affect crossing species. ये हम पार्टिकुलरली इस स्पीसीज की क्यों बात करते हैं, Claviceps purpurea पे हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि गाइस ये जो क्रॉसिंग स्पीसीज होती है उन्हें बहुत अटैक करती है। क्रॉसिंग स्पीसीज का मतलब होता है, जैसे आपने सुना होगा वीट हेक्साप्लॉइड होता है, 46 क्रोमोसोम नंबर होता है, और ये 46 क्रोमोसोम जो है 3 वाइल्ड ग्रासेस से आए, जिसमें हर एक में 14 क्रोमोसोम थे। 14 को हम 3 टाइप ऐड करें तो 46 बन जाता है गाइस। तो ये क्रॉसिंग स्पीसीज बोली जाती है और क्रॉसिंग स्पीसीज पे ये अटैक करता है। तो इसे काफ़ी अटेंशन इसलिए है कि जैसे कि राई, वीट, बार्ले और ट्रेटिकोला इस तरीके के। और वहाँ पे क्या करता है, ERGOTISM नाम की डिजीज़ काज करता है। कैसे करके वो कहाँ पहुँचती है, ह्यूमंस में और दूसरे एनिमल्स में पहुँचती है, जो उस पर्टिकुलर इन्फेक्टेड राई, वीट, बार्ले वगैरह को फीड करेंगे। इसके बाद जो ergot अल्कलॉइड ये सिक्रेट करता है फंगस, वो स्ट्रक्चरली सिमिलर होते हैं डोपामाइन गाइस। डोपामाइन को हमने आगे पूरा एक्सप्लेन किया। डोपामाइन जो होते हैं गाइस हार्मोन लाइक सबस्टेंस होते हैं, not hormone. और ये हमारे की डाइजेशन, हमें सुबह में जैसे हम उठते हैं और रात में सोने का टाइम, मतलब हमारी पूरी बॉडी की इंटरनल फिजियोलॉजी, मतलब हमारे ब्रेन के थ्रू कंट्रोल करता है। Influences action of dopamine receptors. ये तो ergot अल्कलॉइड जो होते हैं गाइस वो स्ट्रक्चरल सिमिलरिटी रखते हैं किससे, डोपामाइन से। तो ये कहीं ना कहीं जब ह्यूमन फिजियोलॉजी में डोपामाइन की जो प्रॉपर एक्शंस है उसे अफेक्टेड करते हैं, ठीक है। इसलिए जो डोपामाइन का एक्शन है वो अफेक्टेड होगा due to the presence of ergot alkaloids in body of the human beings. अगर ergot अल्कलॉइड सब इन्फेक्टेड है तो डोपामाइन जो उसके naturally secreting chemicals in that body, उसकी जो प्रॉपर फंक्शनिंग है उसे अफेक्टेड करेगा और उससे जो बीमारी और जो प्रॉब्लम्स होंगी वो उसे फेस करेगा। तीसरा पॉइंट है जो ergot अल्कलॉइड्स है वो एनाल्जेसिक, मतलब एंटीपायरेटिक जिन्हें हम बोलना चाहिए, दर्द निवारक हिंदी में, एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स में देखिए ये पॉजिटिव पॉइंट है कि इससे जो मिलने वाले अल्कलॉइड्स होते हैं वो एनाल्जेसिक भी होते हैं और एंटी इन्फ्लामेटरी भी होते हैं। इसके अलावा Claviceps purpurea जो होता है कि इंपॉर्टेंट एसिड जिसे हम बोलते हैं लेसर्जिक एसिड सिक्रीट करता है। फिर इस लेसर्जिक एसिड से दूसरे कंपोनेंट हम सिंथेटिकली ड्राइव कर लेते हैं, जिसमें सबसे बहुत इंपॉर्टेंट है LSD, जिसे एक साइकेडेलिक ड्रग के नाम से जाना जाता है और ये इसका कंप्लीट नाम होता है लेसर्जिक एसिड डाईएथैलामाइड। दूसरे अच्छा भी कुछ हम मतलब ड्रग्स भी <clears throat> जो यूज़ होते हैं ऑब्स्टेट्रिक, मतलब जो गायनोकोलॉजिस्ट पूरा बार का चाइल्ड बर्थ से रिलेटेड जो मैटर्स होते हैं उनमें ये इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा कुछ दूसरे हम केमिकल बनाते हैं लेसर्जिक एसिड से, उनके नाम क्या है, एक है ERGOTAMINE टार्टरेट जिसे हम EAT बोलते हैं कॉमनली, या फिर दूसरा एक होता है डाईहाइड्रो ERGOTAMINE, वेरी इंपॉर्टेंट है, जिसे हम बोलते हैं DHE। ये केमिकल किससे ड्राइव होते हैं तीनों, ये आपके होते हैं लेसर्जिक एसिड से। अब इन दोनों के बारे में बात कर सकते हैं। DHE are concentrated during the pregnancy because इसकी प्रेगनेंसी के दौरान इसकी क्या है, ये एबल है to disrupt the fetal blood supply and lead to the fetal damage और डेथ। मतलब ये इतना इंपॉर्टेंट है जो हमारी कंट्रासेप्टिव ड्रग्स होती हैं या दूसरे जो आपने सुना होगा <coughs> जो भी किल करने के लिए जो अबॉर्शन में काम आती हैं उनमें DHE होता है, क्योंकि ये रिस्पॉन्सिबल है to having the ability to disrupt the fetal blood supply and can lead to the fetal damage और डेथ। इसके अलावा दोनों ही जो इंपॉर्टेंट है यूटेराइन कंट्रक्शन, मतलब they are helpful in the child birth and perfusion disturbances in the placenta. Placenta की जो फंक्शनिंग होती है, जो फिजियोलॉजिकल जो फूड मटेरियल प्रोवाइड करता है to the new born babies को, या फिर जो न्यू बार्न बेबी नहीं सॉरी जो फीटल को प्रोवाइड करता है उसे डिस्टर्ब कर सकता है। तो it's very important for the child birth type की जो एक्टिविटीज होती हैं उनमें। अब एक टाइप का हम ये बात कर सकते हैं कि जो ERGOTISM से जो घटनाएं अभी तक जो एपिडेमिक्स हुई, जैसे आजकल चल रहा है कोरोना पैंडेमिक, मतलब पूरी दुनिया अफेक्टेड है। एपिडेमिक्स में एक पार्टिकुलर रीजन कह सकते हैं, स्टेट लेवल का रीजन अफेक्टेड हो सकता है, पार्टिकुलर एक काफ़ी बड़ा एरिया अफेक्टेड हो सकता है। तो उस तरह की घटनाएं कहाँ कहाँ पे दुनिया में हुई हैं कि ERGOTISM नाम की बीमारी से बहुत लोग अफेक्टेड हुए हैं एक साथ। तो देख सकते हैं सबसे पहले जो रिकॉर्ड मिलता है जिसमें रसिया का मिलता है 1926 में, इसके बाद फ्रांस में 1951 और हमारे प्यारे भारत में एक ERGOTISM एपिडेमिक्स हुई है इंडिया में स्पेशली 1956 और 1975 में दो बार हुई हैं। इस तरीके इथोपिया में भी बहुत ही रिसेंटली हम कह सकते हैं 20 साल पहले 2001 में ये ergotism एपिडेमिक देखने को मिला। इससे पहले वहीं पे 1997 में भी ये एपिडेमिक देखने को मिला था। अब हम बात करें डिजीज़। डिजीज़ तो एक ही डिजीज़ है इसमें, उसे हम बोलते हैं ERGOTISM. और ये क्या है? ड्रेडेड इलनेस, बहुत खतरनाक बीमारी है। अब कैसे करके इसके बारे में देखते हैं। Ingestion of smaller doses of ergot everyday. Ergot everyday का मतलब कि अगर हमने अपने फील्ड में वीट या राई और फिर हम उसे अपने घर में ले आए और उसका आटा खा रहे हैं, उससे बना हुआ जो फ्लोर है उससे डिफरेंट आइटम्स खा रहे हैं, तो क्या होता है हल्के हल्के वो ergot जो फंगस है उसके जो स्क्लेरोसियम है वो हमारी बॉडी में जा रहे हैं, वो एल्कलॉइड्स हमारी बॉडी में जा रहे हैं। तो क्या होगा, over a period of several weeks to a few month, एक हफ्तों तक और कुछ महीने तक हम लगातार जब उस तरीके का इन्फेक्टेड वीट या राई खाएंगे तो हमारी बॉडी में क्या होगा, गैंग्रीनस ERGOTISM मतलब अपीयर हो जाएगा। गैंग्रीनस ERGOTISM का मतलब होता है हमारी बॉडी का कुछ पार्ट्स, जैसे हमारे कान जो एक्सट्रीमिटीज होती है बाहर वाले पार्ट स्पेशली, वो बिल्कुल जो हमारा मांस है बॉडी में वो सड़ने लगेगा। इस तरह की बीमारी होती है, उसमें ब्लड सप्लाई जो है वो बंद हो जाएगी और वो हल्के हल्के अपने आप टूट के गिरने लगने वाली कंडीशन की हम बात कर सकते हैं गैंग्रीनस ERGOTISM. कैसे होता है? Prolong consumption of ergotism rye bread अगर हम खाते रहेंगे तो, जिसे हम अगर एक टर्म में डिफाइन करें गैंग्रीनस ERGOTISM को, तो हम कह सकते हैं necrosis of tissues of extremities. Extremities में जो हमारे आउटर पार्ट्स हैं, और नेक्रोसिस का मतलब हुआ कि कंप्लीटली टिश्यू डैमेज, तो ये चीज़ अपीयर होगी, इसे बोलते हैं हम necrosis of tissue of extremities. अब ये पूरी कंडीशन किसी की बॉडी में अगर हो गई तो इसे बोला जाता है सेंट एंथोनीज फायर। ये एक धार्मिक टर्म है गाइस। इसके अलावा इसे हम होली फायर भी बोलते हैं कि धार्मिक मतलब हुआ कि जैसे होते नहीं हम हिंदी बोलते हैं कि कुछ ऊपर वाले ने आपके साथ गलत किया, किसी के साथ आपके साथ ही गलत हो रहा, मतलब इस तरह की बीमारी कि आपका गोश्त कट कट के गिरने लगे, हिंदी में बोले आपका जो मांस है बॉडी के जो पार्ट्स हैं वो गिर गिर खत के हल्के बल्के टूटने लगते हैं। तो इसे बहुत ही धार्मिक की बहुत बड़ा कोई <coughs> गलत काम करता है तो उसका एक पनिशमेंट है गॉड की तरफ से, तो it Saint Anthony fire भी बोला जाता है। इसके तरीके से कुछ तरीके के होते हैं, जैसे कन्वल्सिव ERGOTISM भी होता है, इस तरीके से कमर्शियल ERGOTISM भी होता है। तो कन्वल्सिव ERGOTISM में क्या होता है कि आफ्टर ERGOTISM डिक्लेरेशन, जब ERGOTISM डिक्लेयर हो गया तो हमारा जो इसके बाद क्या हुआ, इस पर साइंटिस्ट ने बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव रिसर्च वर्क स्टार्ट हो गया इसकी biochemical nature of fruiting body की। ऐसे फ्रूटिंग बॉडी में क्या होता है कि जो ERGOTISM क्रिएट कर देता है, ERGOTISM वो भी इतना डेंजरस टाइप का। इसके अलावा कह रहा है कि आज के टाइम में भी बहुत ज़्यादा जो हमारे गरीब किसान लोग हैं वो भी आजकल जो राई ग्रेन्स मतलब इन्फेक्टेड जो हमारे एर्गोटिक मतलब राई होता है वो खाने को मजबूर हैं इंडिया में, इतने गरीब लोग हैं। इसके बाद क्या है, कमर्शियल ergot का टर्म आता है। इसका मतलब होता है जो रिप्रेजेंट ड्राइड फ्रूटिंग बॉडी, जिसे हम स्क्लेरोसियम बोलते हैं, पैरासिटाइजिंग ओवर ये ऑफ the flowers. ये कहाँ पे मतलब होती हैं, जो राई होता है और राई के जो फ्लावर्स होते हैं, फ्लावर्स में जो ओवरी होती है वहाँ पे ये फंगस रहता है।
इसके बाद स्क्लेरोसियम को टर्म सिंपल डिफाइन करें तो ये क्या है, पर्पल कलर की या डार्क ब्राउन ब्लैक कलर की कर्व्ड सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर होती है जो कि स्यूडो पैरेन्काइमेटस मास या माइसीलिया की बनी होती है। उसके चारों तरफ छोटे छोटे आयल ग्लोब्यूल्स की तरफ सराउंडिंग रैपिंग किए हुई है। अब आता है इसमें जो अल्कलाइड कंटेंट है हम उसके बारे में बात कर सकते हैं गाइस। इंपॉर्टेंट अल्कलाइड्स की जो फीलिंग्स हैं उन्हें बता सकते हैं कि क्या करते हैं ये। तो पहला पॉइंट है कि जो अल्कलाइड्स होते हैं they are potent alpha blockers. Alpha blockers की अगर हम बात करें गाइस, ये यहाँ पे क्वेश्चन मार्क बन जाता है, चेंज करने पे ध्यान रखें। अल्फा ब्लॉकर्स इसका मतलब होता है कि ऐसे ड्रग्स जो किसी दूसरी ड्रग के साथ मिलके हमारे हाई ब्लड प्रेशर और प्रोस्टेट प्रॉब्लम में हेल्पफुल होते हैं, उन्हें हम बोलते हैं अल्फा ब्लॉकर्स। तो जो अल्कलाइड्स मिलते हैं ergot से वो अल्फा ब्लॉकर्स होते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट कि they cause smooth muscle contraction. इसके अलावा दूसरा पॉइंट है कि जो लेसर्जिक एसिड होता है इसके जो दूसरे प्रोडक्ट हम बनाते हैं, जैसे हमने बताया था आपको LSD और DHE, ये क्लिनिकल इंपॉर्टेंस रखते हैं। इसके अलावा एक अल्कलाइड्स होता है ERGOTAMINE, जो 100% फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म में एंट्री है उसकी, मतलब हमारे मेटाबॉलिज्म को इंप्रूव करता है। और इसके जो derivatives होते हैं जिन्हें बोलते हैं अर्गोनोवाइन, और एक होता है मिथाइल अर्गोनोवाइन। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट गाइस ये है कि अर्गोनोवाइन हाईएस्ट यूटेराइन सिलेक्टिविटी, मतलब यूटेराइन जो सिस्टम होता है, जो चाइल्ड बर्थ वाला, उसमें सबसे ज़्यादा इफेक्टिव जो आपका अल्कलाइड्स है वो है अर्गोनोवाइन, ठीक है, इसलिए इसका कमर्शियल यूटिलाइजेशन किया जाता है। इसके बाद आता है कि जो अल्कलाइड्स होते हैं they are used in the migraine. Migraine एक टाइप का बहुत ही इंटेंस जो हेडेक होता है उसे बोला जाता है माइग्रेन। और दूसरा prevention and treatment of the postpartum haemorrhage, जो आफ्टर चाइल्ड बर्थ के बाद जो ब्लीडिंग होती है उन्हें रोकने में ये बहुत कारगर अल्कलाइड्स हैं। अल्फा ब्लॉकर मतलब ब्लड प्रेशर में हेल्पफुल। अच्छा, इसके साइड इफेक्ट क्या है, जब हमारी बॉडी में ये अल्कलाइड पहुंच जाते हैं तो हमें कैसा फील होता है, या किसी पार्टिकुलर डिजीज़ हमारी बॉडी में हो रही और वहाँ पे ये अल्कलाइड जो है पॉजिटिव है। पॉजिटिव का मतलब कि they are very helpful to treat such kind of problem. But in alkaloid के थ्रू अगर हम अपना ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो उसके कुछ साइड इफेक्ट भी होंगे। जैसे बहुत सारी मेडिसिन के होते हैं, जैसे हम किसी फंगल इन्फेक्शन के अगर हम मेडिसिन लेते हैं तो हमें ऐसा होता है कि सेडेटिव होते हैं, वो थोड़ा नींद आने की जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती है पेशेंट में। तो इसी तरीके से साइड इफेक्ट का होना, तो इसमें नसिया, वोमिटिंग और pericardial distress, angina like pain होते हैं। कब? जब हम रिपीटेड आफ्टर इंट्रावेनस, इंट्रावेनस मतलब गाइस ये इंजेक्शन के थ्रू लिए जाते हैं। मोस्ट ऑफ देखिए 99% इनके क्या होते हैं, इंजेक्शन लिए जाते हैं। उस कंडीशन में जब हमारे लिए कोई कोरोनरी प्रॉब्लम्स आई, हमें हार्ट की कोई प्रॉब्लम्स आई और हमने इस अल्कलाइड के थ्रू अपना ट्रीटमेंट किया, इस तरीके के जो इंजेक्शन हमारी बॉडी में पहुँचे, उसके बाद हमें कुछ प्रॉब्लम्स अपीयर होंगे, जैसे कि nausea, vomiting, pericardial stress, angina और gangrene of limbs due to the repeated doses के बाद ऐसा होता है कि हमारी जो लंग्स होती है, जो हमारे सॉरी टांग होती है, हमारे जो लेग्स होते हैं उसमें गैंग्रीन, वही वाली पॉइंट आता है कि जो हमारा बॉडी है उसका जो मांस है, जो मटेरियल है, वो उसमें प्रॉब्लम्स हो जाता है, वो सुन्न हो जाता है और उसमें जो ब्लड सप्लाई है वो रुक जाती है, क्योंकि ये वैसो कंस्ट्रक्टर होते हैं मोस्ट ऑफ the cases में, ये ब्लड प्रेशर को तेज़ करते हैं, तो इनका कहीं ना कहीं आर्टरीज और वेंस की जो एक्शंस होती है उस पर भी काम करते हैं।
इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात है कि इसके जो भी अल्कलॉइड्स हैं वो फार्मास्यूटिकल वेरी इंपॉर्टेंट और उनसे बनाए डेरिवेटिव्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और सबसे बेस्ट नोन जो अल्कलॉइड्स हैं, एक्टिव अल्कलॉइड की अगर हम बात करें तो एर्गोटॉक्सिन और ERGOTAMINE. ERGOTAMINE very important toxic, इसकी जो यूज है वो ऑब्स्टेट्रिक्स मतलब जो गायनोकोलॉजिस्ट में है। और अर्गोनोबाइन के बारे में एक इंपॉर्टेंट और बात है कि ये ऑक्सीटोसिक प्रॉपर्टी रखता है। वही बात है यूट्राइन कंट्रक्शन। ऑक्सीटोसिन आपने सुना होगा पिट्यूटरी का एक हार्मोन होता है ऑक्सीटोसिन, उसी तरीके की जो प्रॉपर्टी रखने वाला आपने सुना होगा उसका फंक्शन है चाइल्ड बर्थ को ईजी बनाता है। तो ये जो केमिकल्स हैं, ये जो ergot है, ये ergot से ERGOTAMINE है, ये ऑक्सीटोसिक प्रॉपर्टी रखता है, मतलब it is also helpful in the child birth like problems. अच्छा, इन अल्कलॉइड के बाद जो फंगस है उसमें एक केमिकल और होता है, मतलब इन अल्कलॉइड के बाद उसमें एक रेड वॉयलेट पिगमेंट होता है जिसे हम बोलते हैं स्क्लेरिथ्रिन। इस तरीके से उसमें दूसरे केमिकल एर्गोस्टेरॉल, क्लेविसेप्सिन, एर्गोक्राइसिन, एर्गोफ्लेविन और अर्गेनोवाइन ये ऑब्स्टेट्रिक्स में यूज होता है। इसके अलावा जो पोस्ट पार्टम हेमरेज में भी यूज होता है। इसके अलावा ERGOTAMINE, LSD, ये सब इसके पाए जाने वाले केमिकल्स हैं। अब हम अगर एक जनरलाइज बात करें कि जो ergot फंगस है उसमें दो टाइप के अल्कलॉइड्स होते हैं। हमने अपने MCQ में सब ऑलरेडी आपको बता चुके हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस बना के आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं। फिर भी हम एक बार दोबारा से आपको थ्योरी के लेक्चर में कंप्लीट थ्योरी बता रहे हैं कि जो टोटल अल्कलॉइड्स हैं वो दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे, जिसमें एक होते हैं अमाइनो एसिड अल्कलॉइड और इसमें ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टेंट होता है ERGOTAMINE. ERGOTAMINE के दो डेरिवेटिव्स होते हैं, अर्गेनोनोवाइन और मिथाइल अर्गोनोवाइन, और इसके अलावा एक होता है अर्गोवैलिन और एक होता है अर्गोक्रिस्टाइन और ब्रोमोक्रिप्टाइन। ये जो हैं अमीनो एसिड अल्कलॉइड्स हैं। अमीनो एसिड मतलब गाइस ट्रिप्टोफान से डेरिवेटिव्स, ट्रिप्टोफान से इनका फॉर्मेशन होता है। इसके बाद इनकी प्रॉपर्टी अगर हम देखें, आप जो अमीनो एसिड अल्कलॉइड्स हैं उनकी अगर हम प्रॉपर्टी देखें तो ये आपके वैसो कंस्ट्रक्टर होते हैं, मतलब इन्हांस बाय हमारा जो बीपी होता है उसे बढ़ा देते हैं, या हम कह सकते हैं कि यार हाइपरटेंसिव ड्रग के फॉर्म में काम करते हैं। इसके अलावा ये एंटी डोपामाइन प्रॉपर्टी, जो डोपामाइन करता है उसके एंटी करते हैं, इसका मतलब they can create problems in our body. ठीक है गाइस, तो क्योंकि डोपामाइन एक पॉजिटिव केमिकल है, हमारी बॉडी को रेगुलेट करता है पूरी तरीके से, और ये कैसे एक्ट करते हैं, एंटी डोपामाइन। तीसरा पॉइंट है, ये सभी जितने केमिकल हैं ऑक्सीटोसिक होते हैं, मतलब they are helpful in the child birth. अब एक और लास्ट में पॉइंट बताते हैं कि they are more physiological active, inhibit करते हैं, रोक देते हैं। क्या रोक देते हैं? जो नर्व्स हैं जो स्टिमुलेटेड हुई हैं सिंपैथोमाइमेटिक एमाइंस के द्वारा जो नर्व्स का स्टिमुलेशन हुआ है, ये उन्हें भी रोक देते हैं। तो आपने देखा मोस्ट ऑफ the places पे नेगेटिव काम करते हैं, जैसे ही ऑक्सीटोसिक तो पॉजिटिव है, एंटी डोपामाइन हो, वैसो कंस्ट्रक्टर का मतलब ब्लड प्रेशर की जो आर्टरीज या वेन्स होते हैं उन्हें कंस्ट्रिक्ट करते हैं, उन्हें संकुचित करके और ब्लड प्रेशर को बढ़ा देते हैं। और ये यहाँ कह रहा है कि जो आपके सिंपैथोटो एमीन ने जो नर्व को स्टिमुलेट किया है ये उसे भी इनहिबिट कर देते हैं। अब इसके बाद दूसरी कैटेगरी आती है जिन्हें हम अमाइन अल्कलॉइड बोलते हैं, कॉमनली इन्हें हम बोलते हैं कॉन्जेनर्स। तो इसमें आपका सबसे इंपॉर्टेंट आप ध्यान रखना है LSD से बोलते हैं, और ergonovine, methyl ergonovine, methyl lysergide और लर्गोट्राइल। इसमें आपने दो इंपॉर्टेंट देखना है आपको, LSD and अर्गोनोवाइन। ऊपर आपने देखा था गाइस यहाँ पे अर्गोवैलिन था और अर्गोनोवाइन। अब यहाँ पे क्या है गाइस, अर्गोनोवाइन। तो आप यहाँ पे आपको ये टर्म ध्यान रखना है कि अमाइनो एसिड अल्कलॉइड्स में आपकी अर्गोनोवाइन में डिफरेंस है, एक है अर्गोनोवाइन और एक है अर्गोवाइन। तो यहाँ पे आप जो यूज़ कर रहे हैं टर्म गाइस, ये अर्गोवाइन है, इसे ध्यान रखना है। ये अर्गोवाइन, ERGO, एनो नहीं है यहाँ पे, ऊपर एनो वाला ऊपर है गाइस। इसके बाद हम बात करते हैं LSD has sedative property, क्योंकि LSD पे क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत है। LSD has sedative property मतलब लोग प्रमोट दी जो सेडेशन होता है, नींद आने से बोलते हैं हिंदी में, एंड अफेक्ट हमारा जो ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम होता है उससे रिलेटेड जितनी प्रोसेस होती है, हाइपर साल्वेशन, इमिसिस, डिजीनेसिस होता है, सुस्ती आना, जी मतलाना टाइप की जो प्रॉब्लम्स होती हैं, या डायरिया, ये सब क्रिएट कर सकता है sir LSD very important drugs. अब इसकी प्रॉपर्टी देख लें, जो अमाइन टाइप के अल्कलॉइड्स हैं इनकी प्रॉपर्टी की रैपिड एक्टिंग, बहुत तेज एक्शन करते हैं और पावरफुल ऑक्सीटोसिक होते हैं, मतलब उनकी तरह सिमिलरिटी मगर उनसे ज़्यादा वो ऑक्सीटोसिक होते हैं, ये पावरफुल ऑक्सीटोसिक होते हैं। इसके अलावा वो वैसो कंस्ट्रक्टर होते हैं, मगर ये वीक वैसो कंस्ट्रक्टर होते हैं। एक देखिए उल्टा है, एक सीधा, एक उससे ऑक्सीटोसिक तो ये पावरफुल ऑक्सीटोसिक है, वो केवल कंस्ट्रक्टर थे, ये वैसो कंस्ट्रक्टर्स हैं। अब इसके अलावा LSD की क्वालिटी और भी देख लेते हैं। यहाँ पे LSD देखा था, यहाँ पे LSD देखा, ये डीपर्सनलाइजेशन मतलब हमें भ्रम में लाता है, तो इसका मतलब LSD जो कैसा है, हेलुसिनेशन वाला कंपाउंड है, मतलब ये हमें भ्रम क्रिएट करता है। इसके अलावा ये टॉक्सिक भी होता है, मतलब इसका थोड़ा ज़्यादा अगर क्वांटिटी ले ली तो ये डेथ कर सकता है, मतलब साइकोसिस टाइप की। It is a synthetic derivative से, किससे बनता है, लाइसर्जिक एसिड का सिंथेटिक डेरिवेटिव से, and intermediate biosynthesis of ergot alkaloid की बायोसिंथेसिस को इंटरमीडिएट करता है। अच्छा, अमीनो एसिड ट्रिप्टोफान जो है वो यूज होता है इनके बायोसिंथेसिस में, आपको बता चुके हैं, जो कि एरोमेटिक अमाइनो एसिड्स हैं। फिर से हम बात करते हैं ergot अल्कलॉइड के बारे में। एक बार देखिए, डाइवर्स कैटेगरी, तीन तरीके के अल्कलॉइड्स ergot फंजाई में पाए जाते हैं। मतलब जो फंगस है हमारा Claviceps purpurea, उसके जो ergot अल्कलॉइड्स हैं उनमें तीन कैटेगरी, एक होते हैं क्लेवाइंस, दूसरे हैं आपके एमाइड्स ऑफ लाइसर्जिक एसिड, और तीसरे हैं अर्गोपेप्टाइंस। कुछ और अल्कलॉइड्स के नाम देख सकते हैं इसमें, अर्गोसाइन, अर्गोनाइन और लाइसर्जिक एसिड के एमाइड जैसे अर्जनाइन बोलते हैं, और लो लाइन अल्कलॉइड्स। इसके अलावा ब्रोमोक्रिप्टिन जो कि सब सिक्रीशन ऑफ प्रोलैक्टिन को कंट्रोल करते हैं और डोपामाइन के अगेंस्ट काम करते हैं। इसके अलावा अब हम बात करते हैं जो इम्पोर्टेंट सोर्स है इस फंगस का, जहाँ से ये सब अल्कलॉइड निकलते हैं उसके बारे में। स्क्लेरोसियम जो एक टाइप का मास ऑफ माइसीडो पैरेन्काइमेटस माइसीलियम जो होता है उसका मास होता है, आयल ग्लोब्यूल्स के तारों जो स्ट्रक्चर बनती है जिसे हम बोलते हैं स्क्लोरोसियम। ये सोर्स किसका है, देखिए अर्गोमेट्राइन अल्कलॉइड्स का। अर्गोमेट्राइन जैसे आप देखते हैं, अर्गोमेट्राइन, मेट्राइन का मतलब होता है एंडोमेट्रियम, जो आपकी यूट्राइन वाल होती है उसमें एक लेयर होती है नीचे की तरफ, तो इसका आप क्लियर हो उसका ये कहाँ पे मदद करेगी आपकी, हेल्पफुल है यूट्राइन कंट्रक्शन मतलब चाइल्ड बर्थ। तो या फिर दूसरा है कि ब्लीडिंग जो कंट्रोल करती है, चाइल्ड बर्थ के बाद जो ब्लीडिंग होती है उसे कंट्रोल करने में काम आता है। इसके अलावा एक है ERGOTAMINE, अर्गोटोमेट्राइन था, ये ERGOTAMINE जिसे हम अर्गोलाइन बोलते हैं। ये क्या करता है, माइग्रेन हेडक और एक्स्ट्रा जो क्रेनियल ब्लड्स होता है उनके एम्पलीट्यूड या पल्सेशन जो होता है आर्टरी में उसे कंट्रोल करता है ERGOTAMINE. इसके दो डेरिवेटिव्स आपको बताए थे इससे पहले, और ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट डेरिवेटिव्स जो हैं वो हमारे फिजियोलॉजी को कंट्रोल करते हैं। अच्छा, इसके एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और इसमें देखा जाए, commercial fermentation is the main source of ergot alkaloid today. आज जो ergot के जो अल्कलॉइड हम प्राप्त कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं by method of commercial fermentation, मतलब कमर्शियल लेवल पर फर्मेंटेशन करा के और ये ergot टाइप के अल्कलॉइड्स जो है प्राप्त हो रहे हैं। इसके अलावा कुछ और अल्कलॉइड देखें, लाइसर्जिक एसिड जिसमें आपका LSD आता है, कैफर गॉड, इसे ध्यान रखना है क्योंकि इसमें कैफर गॉड कैफीन, इसमें कैफीन नाम का जो आपका अल्कलॉइड है वो पाया जाता है। इसके अलावा अर्गोटाइन, ये most active amide of lysergic acid है अर्गोटाइन। इसके अलावा अर्गोनोवाइन, ये ऑब्स्टेट्रिक है, मतलब पोस्ट पैरेटिकल जो हेमरेज होता है या हाईएस्ट यूटेराइन सिलेक्टिविटी से पहले भी हम बता चुके हैं इसी लेक्चर में। अब एक जनरल टर्म्स आता है जो ergot के अल्कलॉइड्स होते हैं, आपने सुना होगा जो फंगस के जो टॉक्सिन्स होते हैं उन्हें मायोटॉक्सिन्स बोलते हैं। इससे ये बताना चाह रहा हूँ कि जितने भी ergot अल्कलॉइड्स होते हैं वो एक टाइप के टॉक्सिन्स होते हैं जो कि फंजाई से प्राप्त होते हैं, so they are known as mycotoxin, जैसे कि इपिमिनॉल, ग्रेसिफॉल्विन, <clears throat> सियोलोसिन, caprine, ergotamine, aflatoxin B1, ergocornine, ergosine, ergocryptine and ergovaline. अच्छा, इसके फिर से एप्लीकेशन एक बार हम देखते हैं गाइस जी। इनके एप्लीकेशंस का मतलब ये कि किस तरीके से अपना इम्पोर्टेंस हमारी बॉडी के लिए रखते हैं, कौन सी इनकी मैकेनिज्म है, कौन सी इनकी मेथड्स हैं। तो ड्यू टू their nature ये एगोनिस्ट भी है। एगोनिस्ट का गाइस मतलब होता है कि ऐसे केमिकल जो हमारे रिसेप्टर से बाइंड करते हैं और रिसेप्टर को एक्टिवेट करते हैं और दूसरे बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स क्रिएट करने की कैपेबिलिटी रखते हों, सो ऐसे को हम क्या बोलते हैं, एगोनिस्ट। तो जो अल्कलाइड्स हैं आपके ergot अल्कलाइड वो एगोनिस्ट भी हैं, दूसरा है ये पार्शियल एगोनिस्ट भी हैं और तीसरा है एंटागोनिस्ट भी है। एंटागोनिस्ट को हम देख सकते हैं जो केमिकल जो एगोनिस्ट के एक्शन को ब्लॉक करते हैं वो होते हैं आपके एंटागोनिस्ट। तो ये एंटागोनिस्ट भी हैं, एगोनिस्ट भी हैं और पार्शियल एगोनिस्ट भी हैं। और इस तरीके से ये अफेक्ट करते हैं जो बायोजेनिक एमीन जिसे हम बोलते हैं डोपामाइन और सेरोटोनिन के जो फंक्शन होता है उसके अगेंस्ट काम करते हैं, उनकी जो फिजियोलॉजी होती है उसे अफेक्ट करते हैं।
डोपामाइन और सेरोटोनिन। इसके अलावा ये सब बता चुके हैं कि हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर में यूज करते हैं। अब यहाँ पे एक नया कहानी शुरू होता है गाइस, इंपॉर्टेंट बात, इसे हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। थोड़ा लेक्चर हमारा थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा है। डिस्टर्ब का मतलब थोड़ा सा कि इसी तरीके के अल्कलाइड जो होते हैं हम एक दूसरी जगह से भी प्राप्त कर सकते हैं, वो वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए गाइस, थोड़ा सा लास्ट पॉइंट देखते हैं। जो सोर्स है, most naturally occurring ergot alkaloids is isolated from either. Either का मतलब गाइस होता है यहाँ दो चीज़ें हमारे पास। अभी तो हमने देखा था कि जो ergot अल्कलाइड्स हैं उसके लिए हमारे पास केवल एक ही फंगस था, Claviceps purpurea. मगर यहाँ पे आइदर मतलब एक तो Claviceps purpurea हो गया, लिखा है स्क्लेरोसिया ऑफ Claviceps purpurea. यहाँ से दूसरा है कि एक फेस्क्यू इंडोफाइट। इंडोफाइट गाइस क्या होता है और फेस्क्यू क्या होता है, ये सब बात आप नीचे देखेंगे, पहले देखें। दूसरा सोर्स इसका गाइस है फेस्क्यू। फेस्क्यू का मतलब होता है एक ग्रास जो कि कूल जाड़ों की सीजन की ग्रास है। इस ग्रास के अंदर एक इंडोसिम्बायोंट मतलब एक इंडोफाइट। इंडोफाइट क्या होता है गाइस? इंडोफाइट होता है कि प्लांट के अंदर रहने वाला कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म। अब वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म किसी प्लांट के अंदर रहेगा तो सिंपल सी बात है, एसोसिएशन बनाएगा। उस एसोसिएशन को हम क्या बोलेंगे? सिम्बायोसिस। अब चूंकि वो अंदर रह के बना रहा है, एक बाहर रह के बनाते हैं, एक अंदर रह के बनाते हैं, तो जो अंदर है प्लांट बॉडी के अंदर तो इसे इंडोसिम्बायोंट बोलते हैं। और नॉर्मली ऐसा करने के लिए दो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं, बैक्टीरिया हो सकते हैं इस केस में या फंगस होते हैं। तो हमारा जो यहाँ सर डिस्कशन है वो फंगस पे चल रहा है। तो यहाँ पे एक फंगस होता है, वो अपनी लाइफ कंप्लीटली या लाइफ का कुछ पार्ट एक प्लांट में एक ग्रास है जिसे हम बोलते हैं फेस्क्यू, उसमें कंप्लीट करता है। ठीक है गाइस। और उस फंगस का नाम है न्यू टाइफोडियम कोइनोफिलियम। ये फंगस का नाम है जो एक ग्रास होती है उसके अंदर रहता है। अब वो कौन सी ग्रास है ये देखते हैं। आप देख सकते हैं ग्रास को, ये ग्रास है, और भी इसके पिक्चर आप देखेंगे गाइस तो आपको क्लियर हो जाएगा टॉपिक कि ये कौन कौन से ग्रास हो सकते हैं जो कि इस तरीके का काम कर। ये देख सकते हैं क्लॉन में लगा हुआ न्यू टाइफोडियम कोइनोफिलियम, जो इंडोफाइट अल्कलॉइड इससे निकलते हैं। देखिए पायरोलिजिडिन जिसे हम लो लाइन्स बोलते हैं, ये क्या करता है, ड्राउट स्ट्रेस का इफेक्ट जो होता है प्लांट पे कम करता है। इसके अलावा इंसेक्ट को प्लांट को फीड करने नहीं देता, मतलब इंसेक्ट डिटर्जेंट, मतलब जो इंसेक्ट होते हैं, जो पैथोजेंस हैं, उन्हें प्लांट को फीड करने से मना करेगा। कहने का मतलब है <clears throat> repellent काम करेगा। इसके अलावा पेरामाइन होता है एक स्ट्रॉन्ग, जो वो भी एक स्ट्रॉन्ग डिटर्जेंट है। इसके अलावा जो ergot अल्कलॉइड देखिए, क्लेवाइंस, एर्गोबैलाइन, लाइसर्जिक एसिड के डेरिवेटिव जो भी वो इस तरीके से भी हम प्राप्त कर सकते हैं। कहने का मतलब है इस डिस्कशन से हमें ये मालूम चला Claviceps purpurea के अलावा ergot अल्कलॉइड का एक अनदर सोर्स भी है जिसका नाम क्या है गाइस, ये हम आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए ये फंगस है, ये वाला, ये दूसरा फंगस है जो एक ग्रास के अंदर रह के एंडोफाइटिक लाइफ लीड करता है और ergot टाइप के अल्कलॉइड प्रोड्यूस करता है। देखिए इसकी लाइफ साइकिल हम दिखा रहे हैं आपको। तो इस डायग्राम में आप देखें ये आपका एक ग्रास है और ये फंगस है गाइस, और ये फंगस किस तरीके से इसमें एंटर कर गया और ये देखिए माइक्रोराइजा बनाया इनने अदर सॉइल माइक्रोब्स के साथ, और आपकी लीफ के अंदर चला गया। लीफ के अंदर जाने के बाद ये इसके अंदर अपना पूरी लाइफ है, लाइफ का कुछ पार्ट यहाँ पे लीड कर रहा है। तो आप इसमें दो बातें ध्यान रखें कि एक तो पॉइंट है आपके पास ये कि जो इंडोफाइट जो प्लांट है, जो ग्रास है, उसे हम बोलते हैं फेस्क्यू, और उसका नाम है बॉटनी में फेस्ट्यूसा अरुंडिनेसिया। ये ग्रास हो गया, ये मतलब यहाँ पे होस्ट हो गया। और जो फंगस है उसका नाम है न्यू टाइफोडियम कोइनोफियालम, ये आपका है फंगस, और ये फंगस इस ग्रास के अंदर एंट्री करके इंडोफाइटिक लाइफ लीड करता है। और ये फंगस ergot अल्कलॉइड सिक्रीट करता है, जो Claviceps purpurea राई में इन्फेक्शन के बाद सिक्रीट करती है। वही यहाँ पे न्यूफाइडोम कोइनोफाइलियम जो अल्कलॉइड फंगस है वो आपका फेस्क्यू के अंदर रहने के बाद यही अल्कलॉइड सिक्रीट करता है। तो एक दूसरा सोर्स आपको मालूम चल गया यहाँ पे। अब देखते हैं कौन से इंपॉर्टेंट अल्कलॉइड्स हैं। एक तो अर्गोलाइन अल्कलॉइड बताया उन्होंने, दूसरा अर्गोपेप्टाइन अल्कलॉइड बताया है। देखिए फिर से एक बार थोड़ा सा देख लें और क्लियर हो जाएगा। नोट में हमने क्या लिखा, अर्गोलाइन और दूसरा ergovaline. Major ergot alkaloids produce by intercellular, intercellular मतलब सेल के अंदर, इंडोफाइटिक माइसीलिया, जिसे हमने माइसीलिया का मतलब फंगस की बात, कौन सा फंगस, न्यूटाइफिडियम कोइनोफेलियम। और क्या करता है, ergopeptine alkaloids are potent due to dopamine receptor agonist and decreases prolactin secretion. Prolactin secretion guys कौन सा, जो ह्यूमन फीमेल में लैक्टेशन मतलब उनके अंदर जो मिल्क फॉर्मेशन होता है ड्यूरिंग the pregnancy उसे प्रमोट करता है। ये लैक्टेशन को रोकते हैं, प्रोलैक्टिन के सिक्रीशन को ये डिक्रीज करते हैं। कौन, अर्गोपेप्टाइन अल्कलॉइड्स, क्योंकि ये डीप डोपामाइन के एंटागोनिस्ट हैं। प्रोलैक्टिन कहाँ से निकलता है गाइस, एंटीरियर पिट्यूटरी से निकलता है और very much sensitive indicator of the lactation in the female. अच्छा, अब ये बात करते हैं उसके फीचर तो ये थे कि नौसिया, वॉमिटिंग और इस तरीके के फीचर्स अपीयर होते थे। अगर ये वाला फंगस किसी की बॉडी में चला जाता है, जैसे जो ग्रास है फेस्क्यू इंडोफाइडिनम बोला, तो उसमें कौन कौन से फीचर्स अपीयर होंगे। अभी क्योंकि ग्रास है, ग्रास को तो हम ह्यूमन बीइंग तो खाते नहीं है, ग्रास को स्पेशली कौन खाएगा, जो हमारे एनिमल्स होते हैं, जो स्पेशली हमारे कैटल्स होते हैं। उन कैटल्स में क्या क्या चीज़ प्रॉब्लम्स होंगी जब वो इस ग्रास को फीड करेंगे जहाँ पे इस फंगस ने ऑलरेडी इन्फेक्शन क्रिएट किया हुआ है, तो उसमें होगा गलेक्टेसिया। गलेक्टेसिया गाइड क्या होता है कि उनमें जो मिल्क फॉर्मेशन की जो प्रोसेस है वो उससे फेल हो रहेंगे, उनके अंदर मिल्क का फॉर्मेशन नहीं होगा अगर वो एनिमल्स इस पार्टिकुलर फंगस से इन्फेक्टेड है। दूसरा है कि उनका जो गेस्टेशन पीरियड है, जैसे होता नहीं पार्टिकुलर कि 3-9 महीने में बच्चा होना है, कहीं पे लगता है कि 60 दिन में गेस्टेशन हो जाएगा, चाइल्ड बर्थ करेंगे, कभी लगता है कि 6 महीने में करेंगे। हर एक एनिमल में गेस्टेशन का टाइम अलग अलग होता है। बट वो एनिमल जो इस पर्टिकुलर ग्रास को फीड करेंगे as a fodder, as a चारा, तो उनका गेस्टेशन पीरियड में डिफरेंसेस आ जाएंगे। मतलब उनका गेस्टेशन पीरियड 3 महीने के बजाय मान लीजिए पर्टिकुलर एनिमल 3 महीने का है तो वो 6 महीने में हो पाएगा, 4 महीने में होगा, तो गेस्टेशन पीरियड का टाइम बढ़ जाएगा। इसके अलावा डिस्टोसिया, डिस्टोसिया मतलब होता है उनकी जो बर्थ होगी, वो चाइल्ड को बर्थ करेंगे उसकी जो प्रॉब्लम्स है उनकी चाइल्ड बर्थ काफ़ी डिफिकल्ट होगी, ड्यूरिंग that हो सकता है उनकी डेथ हो जाए, इतना डिफिकल्ट। इसके अलावा जो फीटल की मेम्ब्रेन्स है उन्हें एक टाइम के बाद ब्रेक हो जाना चाहिए, मगर वो यहाँ पे क्या है वो बनी रहेंगी, जिससे क्या होगा चाइल्ड बर्थ काफ़ी डिफिकल्ट हो जाएगी। इसके बाद एक प्रॉब्लम होती है फोइल डिसमैच्योरिटी। ये कंडीशन होती है जिसमें क्या होता है एक कंप्लीट जो मतलब जो न्यू बार्न बेबी है वो कंप्लीट हो जाएगा, मगर वो काफ़ी इमैच्योर सा दिखाई देगा और उसी तरीके से वो वीक होगा। तो ये इसके सिम्टम्स होते हैं। इसके अलावा ये सब जितने भी अल्कलॉइड्स होते हैं मोस्टली माइग्रेन में ट्रीटमेंट में आप सुना, चाइल्ड बर्थ में और पोस्टपार्टम ब्लीडिंग, मतलब चाइल्ड बर्थ के बाद जो ब्लीडिंग होती है उसे कंट्रोल करने में काम आते हैं। इसके अलावा जी यूट्राइन एक्टिव मैच्योरिटी को मतलब बढ़ाते हैं और जो प्रोलैक्टिन का सिक्रेशन होता है उसे रोकते हैं गाइस, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, मतलब सप्रेस लैक्टेशन या सप्रेशन ऑफ the lactation. इसके अलावा जो कार्डियोवैस्कुलर डिजीज होती है हमारे बॉडी में, डायबिटीज़ या कैंसर, इन्हें भी अफेक्ट करते हैं। और इसके अलावा जो पार्किंसन डिजीज होती है उसे भी ये करते हैं। इसके अलावा ergot पॉइजनिंग में अगर हम बात करें किस तरीके की पॉइजनिंग क्रिएट करता है ergot फंजाई, तो आप देख सकते हैं ये जो हैवी डोजेज अगर हम इसकी लेंगे तो हमें नौसिया, वोमिटिंग, डायरिया, अनकॉन्शियसनेस या कोलैप्स टाइप की प्रॉब्लम्स होगी। और जो लेसर्जिक होता है LSD जो लोग लेना शुरू कर देते हैं, जो स्मैकिया टाइप के लोग होते हैं, तो ये भी LSD इस टाइप का होता है, तो उनके अंदर एक हैबिट फार्मिंग ड्रग है, मतलब इसके हम हैबिचुअल हो जाएंगे। और दूसरा ये हमारी बॉडी में क्रोमोसोमल मतलब जेनेटिक डिजीज भी काज कर सकती है, मतलब क्रोमोसोमल एब्रीविएशन भी होने की प्रॉब्लम्स है। इसके अलावा आप देख सकते हैं गाइस ये किस तरीके से Claviceps purpurea आप राई के सीड को अफेक्ट कर रहा है और ये फंगस किस तरीके से अपनी ग्रोथ कर रहा है, ये इसके फ्रूटिंग बॉडीज़ हैं। इसके अलावा और देख सकते हैं ये इसकी फ्रूटिंग बॉडीज हैं और इस तरीके देखते हैं ये राई की एक जिसे हिंदी में बोलते हैं ना बाली, इसमें जिसमें सीड ग्रेन्स डिपॉजिट होते हैं, इसमें आप देख रहे हैं कुछ पार्ट आपको ब्लैक दिख रहा है, ये सपोज कर लेते हैं ये जो ग्रेन्स हैं इन्हें बोलते हैं सीड हेड्स, ये पर्टिकुलर सीड्स को मतलब अफेक्ट करती है। और इस सीड को अगर ह्यूमन हम लोग इसे फीड कर लेते हैं, मतलब हम अपने हार्वेस्ट करने के बाद क्रॉप को घर लाए और घर लाने के बाद हमने इन्हें अलग नहीं किया और फिर हमने इनका फ्लोर आटा बना के इससे रोटी बनाई, रोटी बना के हमने इन्हें खा लिया, तो ये ergot फंगस हमारी बॉडी में पहुंच जाता है। और उसके बाद हमने जो बताया कंडीशन वो क्रिएट हो जाएंगी कि प्रीमैच्योर अबॉर्शन हो जाएगा और आपका चाइल्ड बर्थ में काफ़ी प्रॉब्लम्स आएंगी। So please guys subscribe, like and share to my YouTube channel. Thank you very much guys.